इसका इतिहास तो यानि नेशनल थर्मल पावर कॉपरेशन यह कंपणी साथ नवंबर सन 1975 में स्थावित हो थी इसने अपना पहला थर्मल पावर प्रोजेक्ट सन 1976 में शक्ती नगर जो की यूपी में है वहाँ शुरू किया और उस वक्त ये प्राइवेट लिमिटेड थी लेकिन इसी साल यह क पीसी ने अपना कॉमर्शियल उप्रेशन शुरू किया यानि बिजली बेचना और बिजली उत्पादन करना और सन 1982 से 83 में इसने अपना पहला प्रोफित कमाया जो की साड़े चार करोड़ों पे था और 1985 के अंध तक यह 2000 मेगावाट पावर जनलेट करने वाली पहली कमप पादन के यह सिंग्रॉली में एक यूनिट लगाई जो की भोपाल में है और 500 मेगावाट की दो और यूनिट को चालू किया एक रेहान और दूसरी रामा कुंडम 1992 में इसने व्रोज गांधी उच्छार थर्मल पावर इस्टेशन जो यूपी पिसेयल की एक यूनिट है उसके साथ मिलकर इसने 1994 के अंत तक इसने अपनी छमता 15,000 मेगावाट तक कर ली थी फिर इसने 1995 उडिशा इस्टेट इलेक्रिक सिटी बोर्ड को टेक ओवर कर दिया और सन 1997 में इसने पावर जनेशन की वज़े से इसने इतनी अचीम्बेंट हासिल कर ली थी कि इसे 1997 में ही नवरतन की उपाधी मिली जो भारस सरकार के द्वारा दी गई क्योंकि इसने अब तक सौ अरब यूनिट बिजली का उतपादन करके एक माइलिश्टोन हासिल किया था इसी वज़े से भारस सरकार ने इसे नवरतन कंपणी का उपाधी से सम्मानित किया फिर 1998 में इसने 350 मेगावाट वाले काया कुलम में अपना पहला नाप्था बेश्ट प्लांट शुरू किया नाप्था बेश्ट बोले तो कोवन बेश्ट और गैस पावर प्लांट फिर 1999 में जो दादरी का प्लांट था जिसमें 96 परतीशत भारत में सबसे ज़्यादा प्लांट लोड फैक्टर यानी PNF को ISO 14001 के सास्थ सर्टिफाइट किया गया फिर सन 2000 में हिमाचल में 800 मेगावाट चमता के साथ इसकी पहली हाइडरो इलेक्टिक सिटी पावर प्रोजेक्ट का निर्मार शुरू किया और बन गई भारत की सबसे ज़्यादा बिजली उत्पाधन करने वाली कमपनी NTPC Limited भारत की सबसे बड़ी बिजली बनाने वाली कमपनी है सन 2016 में विश्विक की 2000 सबसे बड़ी कमपनीयों में NTPC का 400 वा इस्थान है मई 2010 को NTPC ये प्रतिष्टा प्राप्त करने वाली सम्मानित चार कमपनीयों में से एक है ये भारत की सारवजनिक चेत्र की कमपनी है जो मंबई के इस्टाउक एक्सजेंज में पंजीकरत है यानी रेजिस्टर है इसमें वरतमान में भारत सरकार का हिस्सा 89 फीजदी है NTPC की इस्थापना 7 नवंबर 1975 में हुई थी जैसे मैं आपको बता चुका हूँ कमपनी की कुल चमता 50,750 मेगावाट है अभी वरतमान में जिसमें पूरे भारत में इस्थित 20 कोईले पे आधारित और 7 गैस पर आधारित प्लांट हैं विजली उत्पादन करने वाले हैं कमपनी ने साल 2032 तक 1,28,000 मेगावाट की इस्थापित विद्दो चमता पैदा करने का लच्छे रखा है इस कमपनी में कुल राज़्टी चमता की 70.73 फीज़दी हिस्सेदारी है एंटी पीजी का मुख्य काम थर्मल पावर, लेक्ट्रिकल और कंस्ट्रक्शन संचालन है ये भारत के साथ साथ विदेशों के विद्दो तुपादकों को तकनीकी सलावी देने का काम करती है एंटी पीसी के 20 कोईले पर आधारित पावर इस्टेशन है वर्तमान में एंटी पीसी से 9 राज्यों को बिजली दी जाती है एंटी पीसी को यूपी, हिमाचल, दिल्ली, चंडिगड को बिजली सप्लाई की जाती है इसके 10 मेगा वॉट की नई सोलर यूट अभी काम कर रही है इसके अलावा अभी जो हाल में ही एंटी पीसी में जो हास्था हुआ था वो 500 मेगा वॉट की यूट है इसे अपरेल 207 में चालू किया गया था 3 सितंबर से इस यूट का ट्राइल किया जा रहा था हाला कि इसके ज़र ये बिजली की सप्लाई नहीं दी जा रही थी तो इससे हास्सा थोड़ा कम हो तो दोस्तो अगर आप कोई वीडियो पसंद आई है अपनी भारत की नवरतिन कंपनी के बारे में यानि एंटीपीसी के बारे में तो यार सब्सक्राइब जरू करो और लाइक जरू मारो इस वीडियो को और शेयर कर दो थैंक यू वरी मच और कीप शेयरिंग कीप लवीं तब तक के लिए सायुनारा और पाहे झास